नेताजी शुभाद स्वांजों बोशुद जौन बोधी बोशुपलों केकूस दिपे नामकरून शरशरी नचर रागबो आन्दाबान निकोबारे शेई उनुष्ठाने प्रधान मंत्रे एक चिरंतर प्रेडा का स्थल बनेंगे मैं अन्दमान निकोबार की दी समू के लोगों को और सभी देश्वाज्यों को इसके लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ मैं नेताजी सुभाष और प्रमविर चक्रविजेता योद्धाओं को स्रध्धा पुर्वक नमन करता हूँ भाई और बहनों अन्दमान की ये धर्ती वो भूमी है जिसके आसमान में पहली बार मुक्त तिरंगा फैरा था इस धर्ती पर पहली आजाद भारतिय सरकार का गठन हुआ था इस सब के साथ अन्दमान की इसी धर्ती पर वीर सावरखर और उनके जैसे अंगिनत विरों ने देश के लिए तप तितिक्षा और बलीदानों की पराकास्टा को छुआ था सेलूलर जेल की कोठरियां उस दिवार पे जड़ी हुई हर चीज आज भी अप्रतीम पीड़ा के साथ साथ उस अभूत्पुर्वत जज़बे के स्वर्व वहां पहुंचने वाले हर्क्षिजी का कान में पढ़ते हैं सुनाई पढ़ते हैं लेकिन दुर्भाग्य से स्वतंत्रता संग्राम के उन स्मृत्यों की जगह अन्नमान की पहचान को गुलामी की निसानियों से जोड़ कर रखा गया था हमारे आइलेंड्स के नामों तक में गुलामी की चाप थी पहचान थी मेरा सवभाग्य है कि चार-पांच साल पहले जब मैं पॉर्ट प्लेयर आया गया था तो वहां मुझे में तीन मुख्य आइलेंड्स को भारतिय नाम देने का आउसर मिला था आज रॉस आइलेंड नेता जी सुभाद चंद्र बोर्द विब बन चुका है हेवलोक और नील आइलेंड स्वराज और सहीद आइलेंड बन चुके हैं और इसमें भी दिल्चस्प ये कि स्वराज और सहीद नाम तो खुद नेता जी का दिया हुआ था इस नाम को भी आजहती के बाद महत्वन नहीं दिया गया था जब आजाद हिंद फोर्च की सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए तो हमारी सरकार ने इन नामों को फिर से सापित किया था साथ क्यों आज 21 सदी का ये समय देख रहा है कि कैसे जिन नेता जी सुभास को आजहांदी के बाद भूला देने का प्रयास हुआ आजदेश उनी नेता जी को पल पल याद कर रहा है अन्नमान में जिस जगह नेता जी ने सबसे पहले तिरंगा फैराया था वहां आज़ गगन चुम्बी तिरंगा आजाध हिन फोज के पराक्रम का गुणगान कर रहा है पुरे देश में और देश के कोने कोने से जब लोग यहां आते हैं तो समंदर किनारे लहराते तिरंगों को देखकर उनके दिलों में देश भक्ति का रोमाच भर जाता है अब अन्दमान में उनकी याद में जो मुजियम और समार्ग बनने जा रहा है वो अन्दमान की यात्रा को और भी स्मर्णिय बनाएगा 2019 में नेताजी से जुड़े ऐसे ही एक मुजियम का लोखारपन दिल्ली के लाल किले में भी हुआ था आज लाल किला जाने वाले लोगों के लिए वो मुजियम एक प्रकार से हर पीड़ी के लिए प्रेरणा स्थली की तरह है इसी तरह बंगाल में उनकी 125 वी जेंती पर विशेस आयोजन हुए थे देश ने इस दिन को पूरे धुम धाम से सलिप्रेट किया था उनके जन्म दिवस को पराक्रम दिवस के रूप में गोशित किया गया यानि बंगाल से लेकर दिल्ली और अंडमान तक देश का ऐसा कोई हिस्सा नहीं है जो नेता जी को नमन्न कर रहा हो उनकी विरासत को संजोन रहा हो साथ क्यों बीते आठ नव वर्षों में नेता जी सुभासंद्र बोस्त के जुड़े ऐसे कितने काम देश में हुए हैं जीने आजादी के तुरंद बात से हो जाना चाहिए था देखो समय नहीं हुआ देश के एक हिस्से पर आजाद भारत की पहली सरकार 1943 में बनी थी इस समय को अब देश जादा गवरव के साथ स्विकार कर रहा है कि जब आजाद हिन सरकार के गठन के पत्तर वर्ष पुरे हुए तब लाल कि लिए पर देश ने जन्ना भारा कर नेता जी को नमन किया था दसकों से नेता जी के जीवन से जुड़ी फाइलों को सारवजेनी करने की मांग हो रही थी ये काम भी देश ने पूरी स्रध्धा के साथ आगे बढ़ाया आज हमारी लोक तांकते संस्ताओं के सामने कर्तव्य पत्थ पर भी नेता जी बोस की भव्य पतिवां हमें हमारे कर्तव्यों की याद दिला रही है मैं समझता हूँ ये काम देश हित्में बहुत पहले हो जाने चाहिए थे क्योंकि जिन देशों ने अपने नायक नाईकाओं को समय रहते जन्मानस से जोड़ा सांजे और समर्थ आदर्स गड़े वो विकास और राष्ट निर्वान की दौर में बहुत आगे गए इसलिए यही काम आजादी के अम्रित कान में भारत कर रहा है जी जान से कर रहा है कर रहा है